सब्सक्राइब कीजिए पासी चैम्प चैनल को, साथ ही प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को लेटेस्ट मेडिकल टॉपिक सबसे पहले देखने के लिए।
Welcome back guys, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आज मैं रिव्यू देने जा रहा हूँ रिलीफ एमआर टैबलेट के ऊपर। और गाइस इसे आरएमपी डॉक्टर बहुत ही ज़्यादा प्रेस्क्राइब करते हैं और पेशेंट्स को भी देते हैं और काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। तो आज हम इस वीडियो में इसी टैबलेट के बारे में फुल्ली डिटेल में बात करेंगे। पहले मैं आपको इसकी कंपनी के बारे में बताऊंगा, फिर इसके प्राइस रेट के बारे में बात करेंगे, उसके बाद मैं आपको इसके कॉम्पोजिशन के बारे में बताऊंगा कि इसका कॉम्पोजिशन कैसे शरीर में काम करता है। उसके बाद मैं इसके यूजेस के बारे में बताऊंगा कि आप किस किस कंडीशन में इसको यूज़ कर सकते हैं, और उसके बाद मैं इसकी डोज के बारे में बताऊंगा कि ये टैबलेट आपको कितनी बार और कैसे लेनी है, और वीडियो के लास्ट में बताऊंगा इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, लेट्स डाइव इनटू it. तो गाइस सबसे पहले तो इसकी कंपनी के बारे में जान लेते हैं। तो गाइस जो इसकी कंपनी है वो है लेबोरेट, लेबोरेट कंपनी है गाइस इसकी, और ये आपको 51 रुपीज़ की मिलती है। लेकिन अगर आप इसे मेडिकल से परचेज़ करेंगे तो ये आपको आधे प्राइस में आपको मिल जाएगी। अब वो डिपेंड करता है मेडिकल स्टोर वाले पर कि आपको वो कितने प्राइस में देता है, लेकिन ये आपको काफ़ी सस्ते प्राइस में मिल जाती है। आगे बात करें इसके कॉम्पोजिशन की, तो गाइज़ इसके अंदर आपको पैरासीटामोल 325 mg में मिलता है। और गाइज़ पैरासीटामोल एक पायरेटिक ड्रग है जो कि फीवर को कंट्रोल करने के लिए काम आती है, लेकिन साथ ही इसे एज ए पेन किलर भी यूज़ किया जाता है। जी हाँ, ये एक बहुत ही अच्छी दर्द निवारक दवाई भी है। अगर आपको फीवर के साथ, जो कि अक्सर होता है, शरीर दुखता है, तब ये बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स देती है। साथ ही इसके अंदर आपको डाइक्लोफेनेक 50 mg में मिलता है, जो कि एक एनाल्जेसिक ड्रग है। अगर फीवर होने के साथ शरीर तो अक्सर दुखता ही है, लेकिन कई कंडीशन ऐसी भी होती हैं जब दर्द के कारण शरीर में फीवर होता है, तब ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिखाती है। साथ ही इसके अंदर आपको क्लोरजोक्साजोन 250 mg में मिलता है, जो कि एक मसल्स रिलैक्सेंट है। अब कई कंडीशन ऐसी भी होती हैं जब शरीर में मांसपेशियों का दर्द होता है, जिसके कारण फीवर भी आता है, तो ये पूरा का पूरा कॉम्बिनेशन उस सिचुएशन के लिए बना है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिखाता है।
आगे बात करें गाइस इसके यूजेस की, किस किस समय आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस इसे ख़ास तौर पर घुटनों के दर्द में या फिर आप बैक पेन में यूज़ कर सकते हैं, या फिर आपको जाड़ में दर्द हो रहा है, कई लोगों की जाड़ में कैविटी लग जाती है जिसे आम भाषा में कीड़ा बोलते हैं, या फिर आपको दांत का दर्द हो रहा है तब आप इस टैबलेट को यूज़ कर सकते हैं और काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट देखने को मिलते हैं। साथ ही कई लोगों को अगर क्रैम्प्स पड़ते हो शरीर में, मांसपेशी का क्रैम्प पेन होता है, तब भी काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिलता है। साथ ही अगर आपके पैर में मोच पड़ गई हो या फिर आपके शोल्डर पेन होता हो या फिर जो बैक पेन आपको होता हो तो भी काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट आपको देखने को मिलता है। इनफैक्ट कई लोगों के सिर में दर्द होता है तब भी इस टैबलेट का काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिलता है। तो गाइज़ ये तो बात थी इसके यूजेस की। आगे बात करें इसके डोसेस की, तो गाइज़ इस टैबलेट को सामान्यतः एडल्ट डोज में आपको बता रहा हूँ, इस टैबलेट को आप सामान्यतः दिन में दो बार खाना खाने के बाद पानी के साथ ले सकते हैं। अगर 12 साल से 4 साल के बच्चे को देनी है तब आप ये टैबलेट बच्चे को आप आधी दे सकते हैं और 2 साल से कम उम्र के बच्चों को आप ये टैबलेट नहीं दे सकते। आगे बात करें गाइस इसके साइड इफ़ेक्ट्स की, तो सामान्यतः इस टैबलेट के यूज़ से लूज़ मोशन, पेट में दर्द हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं या नोजिया वोमिटिंग की शिकायत हो सकती है, या कई लोगों की दिल की धड़कन भी बढ़ जाती है। तो गाइज़ ये कुछ प्रकार के साइड इफ़ेक्ट्स थे। अगर आपको इनमें से किसी भी तरह के कोई साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिले तो आप एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लें। आगे बात करें इसके प्रिकॉशंस की, तो गाइज़ अगर आप लीवर डिजीज़ के पेशेंट हैं या फिर आप किडनी डिजीज़ के पेशेंट हैं तो आप इस टैबलेट को ना लें या फिर आप अपने डॉक्टर की सहमति से इस टैबलेट को ले सकते हैं। तो गाइज़ आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope मैंने जो आपको जानकारी दी है वो आपके लिए यूज़फुल होगी। तो गाइज़ ऐसी ही यूज़फुल वीडियोज़ और टॉपिक्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, ताकि जब भी कोई नई वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो गाइज़ मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी स्टे फिट।